नमस्कार, मैं डॉक्टर आशीष वोरा आपको इस वीडियो द्वारा डोनिंग की प्रक्रिया के बारे में बताऊंगा। डोनिंग अथवा पीपीई पहनने के पहले अपनी घड़ी, अंगूठी इत्यादि उतार दें। इसके पश्चात एक टोपी, एक जोड़ी कपड़ा और जूते जिन्हें आप बाद में धो सकें पहन लें। सुपरवाइज़र की जांच के उपरांत डोनिंग की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। इसके उपरांत वीडियो में दर्शाए गए तरीके से एक अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइज़र से अपने हाथों को कीटाणु रहित करें। इस प्रक्रिया को डोनिंग के दौरान समय-समय पर दोहराया जाएगा। हाथों को कीटाणु रहित करने के बाद दर्शाए गए तरीके से ग्लव्स का पहला जोड़ा पहनें। अब एक साफ कुर्सी में बैठ जाएं और एक-एक करके शू कवर पहनें। उसे इस प्रकार पहनें कि वह आपके घुटनों के ऊपर के कपड़ों को ढक ले। शू कवर पहनने के उपरांत अपने ग्लव्स को एक बार फिर कीटाणु रहित करें। अब गाउन लें और उसे बाहर और अंदर से अच्छी तरह किसी भी कमी के लिए जांच लें। गाउन पहनने के लिए सुपरवाइज़र की मदद लें। अब सामने दिए गए फीतों को बांध लें। गाउन पहनने के बाद ग्लव्स को इस प्रकार पहनें कि वो आपकी बांह की कलाई को आधी दूर तक ढक ले। एन नाइन्टी फाइव रेस्पिरेटर को अपने हाथों पर एक कप की तरह रखें। अब उसे मुख के पास लाकर इस प्रकार रखें कि वह नाक और मुंह दोनों को चारों तरफ से अच्छी तरह ढक ले। अब दिए गए बैंड को अपने सर और गर्दन के पीछे लाकर कस लें। अब मुख से हवा फूंक कर किसी भी तरह के लीक के लिए जांच करें। इसके उपरांत हेड कवर लें और उसे दर्शाए गए तरीके से पहन लें। हेड कवर में दिए गए मास्क के फीतों को सर के पीछे लाकर इस प्रकार बांधें कि उसे आसानी से खोला जा सके।
अब वीडियो में दर्शाए गए तरीके से फेस शील्ड को पहनें। यह आपकी आंखों का ड्रॉपलेट एवं एरोसोल से बचाव करेगा। कोविड एरिया में जाने के पूर्व सुपरवाइज़र पुनः आपकी जांच कर आपको जाने की अनुमति देंगे।